जरा सो टेढ़ो हो जा बाल मामर पल्लो लटके।
राम राम साहब, कहाँ घूम रहे हो तुम? सेना तुम्हारी इधर लड़ाई कर रही है, अकेले घूम रहे हो। खम्मा गणी साहब, आप सभी का स्वागत है राजस्थान की जयपुर सिटी में। वैसे तो मैं जयपुर सिटी से लगभग अभी 20 किलोमीटर की दूरी पे हूँ। पीछे मेरे आप लोग देख रहे हैं, यहाँ पे लिखा हुआ है Chokhi Dhani. ये एक रेस्टोरेंट है जिसके अंदर पूरा गांव बना हुआ है राजस्थान का, जिसमें राजस्थान का कल्चर है, राजस्थान का खाना है और राजस्थान में जैसे गांव वगैरह जो होते हैं ना, वो सारा कुछ अंदर देखने को मिलेगा। तो आज हम इसका टूर आप लोगों को कराने वाले हैं इस वीडियो में। रेस्टोरेंट का नाम है Chokhi Dhani. चौकी का मतलब होता है अच्छा और ढाणी का मतलब गांव, यानी ये एक अच्छा गांव है। तो चलिए, ये इसका यहाँ पे एंट्री गेट है और ये जो मेन रोड है ये टोंक रोड है ना, ये टोंक रोड है, टोंक रोड पे ये पड़ता है। तो अभी हम अंदर चलने वाले हैं और इसका क्या टिकट विकट रहता है वो भी आप लोगों को दिखाएंगे। तो चलिए आज की इस वीडियो को हम लोग शुरू करते हैं। ये इसका यहाँ पे मेन गेट है, चलिए चलते हैं। सबसे पहले यहाँ पे welcome हो रहा है। ये यहाँ पे टिकट काउंटर बना हुआ है, पहले टिकट ले लेते हैं हम लोग। तो दोस्तों अभी हम लोग अंदर आ गए हैं, टिकट हमने ले लिया है। एक पर्सन का 800 रुपये का टिकट है। यहाँ पे दो तरह के टिकट मिलते हैं, एक ये 800 रुपये का है जिसमें मतलब वेज आपको मिलेगा खाने के लिए। अगर आप नॉन वेज खाने के शौकीन हैं तो आपको 1300 रुपये पर पर्सन मतलब देना होगा। तो एंट्री हमने ले ली है, ये हमारा टिकट है जो हम लोगों ने लिया है। हम दो लोग हैं तो दो टिकट है हमारे पास। यहाँ अंदर आते ही ये देखो कैसे अच्छे अच्छे घर बने हुए हैं और नीचे अगर आप देखोगे तो पूरा रेगिस्तान जैसा फील है, रेत ही रेत है। आगे की तरफ और चलते हैं, आ जाओ। यहाँ पे आप देखोगे तो ये है गड़िया लोहार, यानी लोहार जो होते हैं ना, वो लोहा वगैरह जो बनाते हैं ऐसे करके, उनका है ये। लेकिन अभी तो ये पूरी तरह से ख़त्म हो चुका है। देखो ये पूरा है ना, ऊपर छप्पर है, नीचे यहाँ पे चारपाई देखो कितनी मस्त पड़ी हुई है।
वाह, आ गया ना देसी वाला फील। राम राम सा। देख रहे हो कितना मजबूत है, ऊपर से देखो कितने अच्छी तरीके से बनाई गई है ये। घंटा बजा दूं सबसे पहले, और अगर इस पे मारूंगा तो कितनी तेज जाएगा। यहाँ पे जितनी भी एक्टिविटी होती है सारी की सारी रात में होती है। रात में बहुत अच्छे से इसकी लाइटिंग वगैरह सजाई जाती है, बहुत अच्छा लगता है। तो अभी हम रात तक रुकने वाले हैं, टेंशन ना लो, रात का व्यू भी आपको दिखाएंगे। यहाँ पे आने के बाद ऐसा फील हो रहा है पता नहीं कहाँ आ गए हैं। चारों तरफ देखो, इधर देखो, ये आप लोगों को ऐसे लग रहा होगा जैसे कच्ची दीवारें हैं, लेकिन कच्ची नहीं है, ये पक्की हैं, इनके ऊपर पेंट किया गया है। इस साइड में देखो दोस्तों, ये वाला जो एरिया है ना, अगर आप यहाँ पे रुकना चाहते हैं तो ये फिर रुकने के लिए यहाँ पे बाकायदा यहाँ रूम वगैरह भी बने हुए हैं। उसकी शायद ऑनलाइन बुकिंग होती है इसकी या ऑफलाइन? ऑनलाइन बुकिंग होती है, ऑफलाइन? अच्छा, ऑनलाइन बुकिंग भी होती है और ऑफलाइन भी यहाँ पे हो जाती है। तो अगर आप यहाँ पे रुकना चाहते हैं तो ये यहाँ पे रूम वगैरह बने हुए हैं रुकने के लिए, आप यहाँ पे रात स्टे भी कर सकते हैं, नाइट स्टे भी कर सकते हैं। हमें तो घूमना है, हमने यहाँ पे स्टे नहीं किया है। घूमने के लिए उधर है, यहाँ पे ये स्टे के लिए है। जो लोग यहाँ पे रुके हुए हैं वो पूरा एरिया इधर है। अभी हम करेंगे कैमल राइड, 20 रुपये, ओनली 20 रुपीज़। का मन कर रहा है, मुझे लग रहा है <laughs> बैठ जाएगा ये। यहाँ पे एक ये पुल बना हुआ है लकड़ी का, और ये छोटी सी रिवर है। यहाँ पे देखो, यहाँ पे ना हर एक प्रदेश का मतलब कल्चर दिखाया गया है। ये देखो, ये जम्मू कश्मीर, ये जो है ये जम्मू कश्मीर के मतलब बोट हाउस जो होते हैं वो है, दिखाया गया है। ये राजस्थान, ये देखो यहाँ पे ये राजस्थान का घर है।
क्या कर रहे बाबा?
और यहाँ पे देखो एक ये बैठे हुए हैं सज्जन, हेलो हाय, नाराज हैं, बोल ही नहीं रहे हैं। ये पूरा गांव बनाया गया है। गांव में कुछ चारपाई भी हैं जिसमें आराम से आप आराम फरमा सकते हैं। यहाँ पे एक घर बना हुआ है, ये घर तो बंद है अमर, इसमें मुझे लग रहा है ये रियल में घर है क्या? हाँ? अच्छा ये इनका ऐसे ही है, इसमें मटेरियल पड़ा है, वेस्टेज जो मटेरियल होता है वो। ये राजस्थान का है। आओ और दिखाते हैं। ये यहाँ पे देखो, ये सिक्किम, भगवान बुद्ध की प्रतिमा लगी है अंदर, और यहाँ पे लिखा है सिक्किम। ये सिक्किम का कल्चर। ये है वेस्ट बंगाल, ये यहाँ पे लिखा है वेस्ट बंगाल। हाँ अंदर इसमें आ सकते हैं क्या? आ जाओ। बाकायदा बेड एड पड़े हुए हैं यहाँ तो, जैसे घर होते हैं उस तरह से ये बनाए गए हैं। इधर सिक्किम, राजस्थान, वेस्ट बंगाल, इधर ये गुजरात।
ऊपर की साइड बनाते हैं वीडियो में,
गुजरात। अभी हम गुजरात के घर में आ गए। अच्छा इस पे बैठ नहीं सकते, ये देखो ये लगा दिया ना इस पे, लोग आगे बैठते होंगे तो वो बंद कर दिया है।
गुजरात है।
यहाँ पे ये अमर, ये देखो इधर, ये पूरा इनका किचन एरिया है जहाँ पे इनके बर्तन वगैरह रखे हुए हैं। वहाँ देखो चूल्हा बना हुआ है जिस पे खाना बनता है। अभी हम गुजरात में थे और अभी हम आ गए केरला। ये है केरला, ये केरला के घर हैं। पहले इसका गेट दिखाता हूँ मैं आप लोगों को। ये गेट देखिए, गेट कितना सुंदर बना हुआ है। और गेट के बाद अंदर आ जाइए आप। यहाँ पे ये सज्जन केले लिए हुए हैं, अगर आप लोगों को खाने हैं तो खा सकते हैं, कोई भी चार्ज नहीं है इसका। यहाँ पे एक छोटा सा मंदिर बना हुआ है भगवान का। और ऊपर देखो, जैसे केरला में जो घरों में होता है ना, सेम वैसे ही बनाया गया। केरला से निकल गए, जय महाराष्ट्र, ये महाराष्ट्र में आ गए। तो ये था महाराष्ट्र। अभी हम लोग महाराष्ट्र में आ गए हैं। शिवाजी राव की यहाँ पे फोटो लगी हुई है। और ये है महाराष्ट्र के घर। यहाँ पे देखो बाकायदा इनके ये भी रखे हुए हैं बक्से वगैरह। और ये फैन भी है, ये फैन तो चलता होगा शायद, ये फैन तो चलता होगा क्योंकि लाइट की व्यवस्था है इधर। ये इनके बर्तन रखे हुए हैं। आओ अब दूसरे प्रदेश में चलते हैं।
ये गोवा, हाँ गोवा छोटा सा ही है, तो ये तो गोवा हो गया, और सामने ही है तमिलनाडु। तो यहाँ पे ये चर्च बनी हुई है गोवा की, आप एक बार अंदर जाके दिखा दो यहाँ से। और यहाँ पे ये है तमिलनाडु, ये देखिए यहाँ पे मंदिर बना हुआ है। ये रियल है, देखो ये सारी रियल है, बहुत ही मतलब वजन है इनके अंदर। पूरा अंधेरा किया गया है, इसमें लाइट आइट नहीं है, लाइट का व्यवस्था नहीं है इधर। लाइट 7:30, मतलब गांव है तो गांव जैसी लाइट आएगी।
बता दिए ना,
ये गांव है, यहाँ पे जो लाइट है 7:30 बजे ही आती है।
एक वहाँ जुबा की और एक ये बाथरूम है ना, यहाँ जुबा की थैली।
अंकल का कहना ये है कि वहाँ पे बाथरूम वगैरह जो हैं उनमें तो लाइट आ रही है, लेकिन 7:30 बजे यहाँ की लाइट ऑन होती है। और फिर ये सारी जगह देखो ये बल्ब वगैरह लगे हुए हैं, ये सब जलते हैं। तो ये रात का व्यू दिखाएंगे हम आपको। यहाँ पे सब कुछ तो मिला, लेकिन हमारा उत्तर प्रदेश ही नहीं है। उत्तर प्रदेश यहाँ पूरी तरह से गायब है। राजस्थान है, महाराष्ट्र है, गोवा है, गुजरात है, सब कुछ है, केरल है, तमिलनाडु है, लेकिन यूपी ही नहीं है। सावन में अगर हमने झूला नहीं झूला तो क्या झूला, टूटेगा तो नहीं।
सावन के झूलों ने मुझको बुलाया, मैं परदेसी घर वापस आया।
यहाँ पे देखो ये कितनी पुरानी पुरानी गाड़ी वगैरह लगी हुई हैं। ये उस ज़माने में जो यूज होती थी वही गाड़ियाँ हैं, यहाँ पे ला के रखी गई हैं। ऊँट गाड़ी होगी, कोई बैल गाड़ी होगी, कोई घोड़ा गाड़ी होगी, ये सारी तरह की मतलब यहाँ पे गाड़ियाँ खड़ी हुई हैं। अच्छा वो रथ है, अमर भाई बता रहे हैं ये रथ है ये वाला। तो इसमें बैल लगते हैं अमर भाई, बैल लगते हैं ना, ये तो बैलों का है, ये बैलों का है, इसमें बैल लगते हैं। आओ एक काम करते हैं, आज हम हाथी की राइड करते हैं, आ जाओ। 2 टिकट।
बोलिए।
हल्दी घाटी तक गए थे, आप लोगों को भी हल्दी घाटी दिखाएंगे, अभी जाएंगे तो पैदल पैदल।
हाँ और
अंदर हाथी घुसा नहीं क्योंकि उसके रास्ते जो है ना सकरे हैं, चौड़े नहीं हैं।
अभी बहुत देखना है।
बहुत अच्छा लगा। अभी तो बहुत आगे तक है ना, अभी काफ़ी आगे तक है।
हाँ आगे तक है सर, आगे बहुत है उधर तक।
हाँ अभी हम हाथी पे बैठ के यहाँ पे राइड करके गए थे, अभी आप लोगों को दिखाते हैं क्योंकि अंदर जाना अलाउ नहीं था, यहाँ तक हाथी से आए थे। तो ये है हल्दी घाटी जिसमें हम अभी एंटर कर गए हैं। यहाँ पे ये तोप रखी हुई है, एक इस साइड में तोप है, एक उस साइड में तोप रखी हुई है। यहाँ पे लिखा हुआ है हल्दी घाटी।
चारों तरफ से ना पूरा मतलब पीला पीला मिट्टी है, जैसे कि हल्दी घाटी में जो पीली पीली मिट्टी है ना, उसी प्रकार से। अभी हम लोगों ने हल्दी घाटी आप लोगों को नहीं दिखाई, जो रियल में हल्दी घाटी है वो भी आप लोगों को बहुत जल्द ही हम लोग दिखाने वाले हैं। ये है यहाँ पे हल्दी घाटी का युद्ध स्थल। ये यहाँ पे जो युद्ध हो रहा है ना, ये हल्दी घाटी का युद्ध है। एक तरफ मुगल सेना है, एक दूसरी तरफ महाराणा प्रताप की सेना। ये जो जितने भी ग्रीन कपड़े पहने हैं ना, ये मुगल सेना है, और दूसरे ये जो इस साइड मतलब ब्लू जो कपड़े पहने हैं, ये महाराणा प्रताप की सेना है। तो ये युद्ध स्थल मतलब झांकी दिखाई गई है युद्ध स्थल की। आइए अब इस साइड चलते हैं। आप लोगों ने बहुत से मतलब फोटो में जौहर कुंड देखा होगा, उधर हम लोगों ने आपको दिखाया था, वहाँ पे युद्ध चल रहा है, यानी जो मुगल सेना थी उसने आक्रमण कर दिया है, और इस साइड में जो रानियां हैं वो अपनी मतलब आबरू बचाने के लिए, अपनी इज्जत बचाने के लिए जौहर कर रही हैं। जौहर का मतलब ये है यहाँ पे पूजा कर रही हैं। उसके बाद ये जो कुंड है इसमें लकड़ियाँ पड़ी हुई हैं ना, तो आप लोग देखेंगे पेंट है जिसमें अग्नि मतलब जल रही है, आग जल रही है, तो इसमें आग जलाई जाती थी और बाद में ये सारी जो रानियाँ रहती थी इसमें कूद जाती थी, इसी को जौहर बोला जाता था। यानी जौहर जो होता था वो यही होता था। यहाँ पे पूरी तरह से दर्शाया गया है। राम राम साहब, कहाँ घूम रहे हो तुम? सेना तुम्हारी इधर लड़ाई कर रही है, अकेले घूम रहे हो?
बचाए सब मर गए ना।
अच्छा, आप अकेले ही बचे हैं?
लाल मंगायो मोम सोजी हरी लगाई को जरा सोटे डो हो जा बाल मामर पल्लो लटके, जरा सोटे डो हो जा बाल मामर पल्लो लटके।
अभी हम जिस एरिया में हैं, ये जो एरिया है ये पूरा मार्केट एरिया है, जहाँ से पूरा मार्केट मतलब लगा हुआ है। इस साइड में देखो, वहाँ पे लेदर की शॉप है, यहाँ पे कॉपर वर्क है, ये कोटा डोरी मतलब कोटा की जो साड़ी वगैरह हैं, उधर राखियाँ भी बिक रही हैं। ये पूरा मार्केट एरिया है, इधर से दिखा दो पूरा। हाँ ऐसे अभी लाइट भी जल गई ना। ये है जैसलमेर, जैसलमेर में चलना है।
तो अभी हम लोग खाने के लिए चलते हैं, खाना रेडी हो गया, आ जा भैया। तो दोस्तों अभी हम लोग यहाँ से अपना खाना पीना खा के आ गए। अगर आप जयपुर आना ना तो इस जगह पे ज़रूर आइए, बहुत ही अच्छी प्लेस है। 800 रुपये का टिकट है, लेकिन आपको 800 रुपये खा लेंगे नहीं, क्योंकि 800 रुपये लेते हैं, खाना भी एक नंबर का मिलता है यहाँ पे, और देखने के लिए, एक्टिविटी करने के लिए यहाँ पे बहुत सारी मतलब चीज़ें हैं। पूरा एक गांव सा बसा हुआ है जहाँ पे आपको राजस्थानी कल्चर देखने को मिलता है। तो अभी लगभग 9 बज गए हैं, हम लोग यहाँ से निकलने वाले हैं। तो आज की इस वीडियो को हम लोग यहीं पे एंड करते हैं। वीडियो आपको कैसी लगी comment करके ज़रूर बताएं। वीडियो आपको पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कर दें। चैनल पे अगर आप नए हैं, पहली बार इस वीडियो को देख रहे हैं, नीचे एक रेड कलर का सब्सक्राइब बटन होगा, उसको दबा के चैनल को सब्सक्राइब कर लें। मैं इसी तरह की वीडियो लाता रहता हूँ। मिलते हैं आपको नई वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।